नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे एक अक्टूबर का The Hindu न्यूज़पेपर और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current affairs. देखिए आप सभी को बता दूं, पीआईबी जो है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, भारत सरकार की सरकारी वेबसाइट है और The Hindu न्यूज़पेपर के बारे में आपको पता होगा। और हमारा जो Current अफेयर है वो आपके सभी एग्जाम के लिए काम का रहेगा, चाहे वो UPSC का कोई एग्जाम हो या फिर किसी भी राज्य का PCS एग्जाम हो, यूपी, बिहार, हरियाणा, छत्तीसगढ़, झारखंड, कहीं का भी। और वन डे एग्जाम जो होते हैं जैसे एसएससी और बैंकिंग से रिलेटेड, सभी के लिए हमारा Current अफेयर काम का रहेगा। और पिछला जो भी Current अफेयर बचा हुआ है वो सब अपलोड जल्द से जल्द कर दिया जाएगा। तो लीजिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, देखो स्वच्छ भारत मिशन के शुभारंभ के 10 साल पूरे हो चुके हैं। मतलब ये कब आता है ये पता होना चाहिए, 2 अक्टूबर को बिल्कुल। और 2 अक्टूबर को ही स्वच्छ भारत दिवस भी मनाया जाता है। और स्वच्छता ही सेवा 2024 का थीम जो है स्वभाव स्वच्छता और संस्कार स्वच्छता, बिल्कुल याद रखना। एग्जाम में देखिए ऐसी चीज़ें हैं ना, डायरेक्ट देखने को मिल जाती हैं, तो ऐसी चीज़ों को आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट हम बात करेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है for all examination, that is Mithun Chakraborty को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। तो मिथुन चक्रवर्ती जो हैं इनके बारे में थोड़ा पढ़ लेना एक बार कि कहाँ से आते हैं, कौन से क्या स्टेट में इनका जन्म होता है, क्योंकि देखो वैसे अगर हम लोग बात करने बैठे ना तो किसी भी एक न्यूज़ को एक घंटे का टाइम भी लगा सकते हैं, लेकिन पढ़ना उतना ही है जितना पेपर में पूछा जाए। तो यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है, पहली बात तो ये दादा साहेब फाल्के जो पुरस्कार दिया जाता है ये किस फील्ड के लिए दिया जाता है, तो देखो भारतीय सिनेमा में योगदान के लिए बिल्कुल दिया जाता है। और इसमें कितने रुपए की धनराशि, 10 लाख रुपये, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कितने रुपये, 10 लाख रुपये बिल्कुल इसमें दिए जाते हैं, ये पता हो, ठीक है। और सबसे पहले ये उन्नीस सौ उनहत्तर, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर में देविका, देविका रानी को सम्मानित किया गया था, इतना याद रखो, ठीक है। इसके बाद में हम यहां बात करेंगे देखो अन्न दर्पण स्मार्ट के बारे में। अन्न दर्पण स्मार्ट जो है चावल की गुणवत्ता की जांच करने के लिए एक गैर आक्रामक डिजिटल इमेज प्रोसेसिंग प्रौद्योगिकी आधारित प्रणाली है। मतलब अगर आपको पेपर में देखने को मिले कि अन्न दर्पण वाज रिसेंटली चर्चा में था तो ये क्या है, तो देखो अन्न दर्पण जो है एक तरह से बिल्कुल ये सप्लाई चेन मैनेजमेंट सिस्टम से संबंधित है, बिल्कुल ये सिस्टम, ठीक है। तो हमारा जो एफसीआई है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, वो देखो बल्क में आप सभी को पता है बहुत ज़्यादा मात्रा में ये अन्न जो है वो खरीदे जाते हैं, तो उनकी थोड़ी सी यहाँ पे क्वालिटी चेक करने से संबंधित बिल्कुल इस ये जो है ये हेल्प करेगा प्लेटफॉर्म, ठीक है, तो पता होना चाहिए। उसके बाद में काजिंद 2024 के बारे में बात करें, देखो ये भारत और कजाकिस्तान, कजाकिस्तान का कैपिटल शहर कमेंट सेक्शन में बताना जरूर, भारत और कजाकिस्तान संयुक्त सैन्य अभ्यास का आठवां संस्करण ओली उत्तराखंड इंडिया में बिल्कुल होने वाला है। कहाँ पे होता है और इस बार कौन सा संस्करण है और इस नाम की एक्सरसाइज कौन से दो देशों के बीच में है, तीनों चारों point very very important for सभी पेपर के लिए, ठीक है। उसके बाद में हम बात करेंगे यहाँ पे वैश्विक नवाचार सूचकांक, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है इस सूचकांक के बारे में, बिल्कुल एग्जाम में चीजें ऐसी डायरेक्ट देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो वैश्विक नवाचार सूचकांक के बारे में बात करें, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा बिल्कुल इसको लेके आया जाता है, ठीक है। इतना याद रखो, कौन लेके आता है इसको, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा ये आता है, ठीक है। और अगर इसके बारे में और बात करें, सबसे जो खास बात है वो ये है यहाँ पे कि ये जो सूचकांक आता है इसमें भारत को उनतालीसवां स्थान मिलता है। टोटल देश कितने होते हैं इसमें ये भी पता होना चाहिए, और भारत की रैंकिंग तो है ही। साथ साथ ये जो संगठन है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी है और इसका मुख्यालय जिनेवा में ही है, ये भी याद रखो, ठीक है। उसके बाद में देखो आईबीबीआई जो है इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी वाला, भारतीय दिवाला और दिवालियापन बोर्ड जो है अपना आठवां वार्षिक दिवस बिल्कुल मना रहा है, ठीक है। तो भारतीय दिवाला और दिवालियापन बोर्ड, इसकी स्थापना होती है एक अक्टूबर 2016 को, ठीक है। और ये जो बोर्ड होता है इसके अध्यक्ष और जो सदस्य होते हैं इनका कार्यकाल पाँच साल या पैंसठ वर्ष तक की उम्र तक होता है। री अगर एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो पुनर्नियुक्ति बिल्कुल संभव है, ये याद रखो, ठीक है। उसके बाद में हम बात करेंगे हुसैन सागर झील के बारे में। देखो हुसैन सागर झील के बारे में बात करें गाइस तो ये झील बिल्कुल हैदराबाद के यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और दूसरा वायुसेना प्रमुख के बारे में बात करें तो बिल्कुल एपी सिंह बनते हैं, तो ये भी। अब ये झील चर्चा में क्यों आई, देखो कई बार बच्चे बोल देते हैं कि सर न्यूज़ क्यों चर्चा में है ये बता दिया करो। तो देखो ये इसीलिए आई, ब्रेस्ट कैंसर जो दिन था सेलिब्रेशन चला हुआ था, तो पिंक कलर से अंबेडकर साहब की जो वहाँ पे स्टैचू था तो उसको बिल्कुल अलंकृत आभूषित किया गया था, वो बिल्कुल जगमगा रहा था पिंक कलर से, तो इसी वजह से ये लेक वहीं पे है बिल्कुल जहाँ पे वो स्टैचू, तो इसी वजह से चर्चा में बना, तो हमने बात की है। वायुसेना प्रमुख हमारे बनते हैं एपी सिंह साहब, तो इनका नाम याद रखो, वनडे एग्जाम में पूछी जाती हैं ऐसी चीजें। नेक्स्ट आईएनएस कोची के बारे में बात करें, आईएनएस कोची जो है कोलकाता श्रेणी का दूसरा मिसाइल विध्वंसक जहाज है। क्या है? मिसाइल विध्वंसक डिस्ट्रॉयर है बिल्कुल, ठीक है। और ये परियोजना पंद्रह ए के तहत निर्मित है, ये भी याद रखना कि कौन सी परियोजना के तहत ये निर्मित है। और 2015 में भारतीय नौसेना में बिल्कुल इसको शामिल किया गया, ठीक है गाइस, तो ध्यान रखना। इसके बाद में ऑपरेशन चक्र थ्री के बारे में बात करें तो सीबीआई ने 26 साइबर ठगों को गिरफ्तार किया। कितने को भी करो यहां से नंबर ये बिल्कुल भी मैटर नहीं है, लेकिन याद रखो ऑपरेशन चक्र थर्ड किससे संबंधित है, सीबीआई का, किसको, साइबर ठगों को गिरफ्तार करने से संबंधित है बस, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे मारिया कोरिना मचादो, ठीक है, तो ये वेनेजुएला की हैं और इनको सिर्फ यूरोपीय अधिकार जो यूरोपियन राइट्स जो प्राइज होता है, पुरस्कार होता है, वो बिल्कुल इनको उससे नवाजा जाएगा। तो इतना याद रखो बस, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बिल्कुल ये जो राइनो है ये दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पे गेंडे, ठीक है। तो देखो एक पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भारत के कौन से राज्य में स्थित है, ठीक है। उसके बाद में रवांडा कंफर्म करता है eight death from Ebola like Marburg virus की, ठीक है। तो ये भी बैट से होता है वैसे, ठीक है। तो इसके बारे में कल हम डिस्कस कर लेंगे अच्छे से, टेंशन फ्री रहो, ठीक है। इसके बाद में गाइज हम आज आपको रवांडा घुमाते हैं। देखो ये है मैप और यहाँ पे है बिल्कुल रवांडा, ये जो डॉटेड लाइन है ये पड़ता है रवांडा। आपको रवांडा पता होना चाहिए, युगांडा पता होना चाहिए, ठीक है। और भी ऐसे देश जैसे Sudan, South Sudan, Ethiopia, Somalia, Mozambique, Botswana, Namibia तो काफ़ी बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। गिनी हुआ, नाइजर, बुर्किना फासो, ये ऑलमोस्ट बहुत सारे जो देश हैं अफ्रीकन कंटिनेंट भी, वो भी हम आपको पहले मैप में ऑलरेडी दिख, दिखा चुके हैं, ठीक है। तो बिल्कुल मैप में देखते रहिए, बिल्कुल लोकेशन देखो, कोई रटने का कोई फॉर्मूला नहीं है, डेली मैप देखो, लोकेशन अपने आप पता चल जाती है कि भाई यहाँ पे जो ये रवांडा है इसके पास में डीआरसी पड़ता है, तंजानिया पड़ता है इधर, ठीक है, ऐसी चीज़ें इधर युगांडा पड़ता है। तो ऐसे चीज़ों को ऐसे ही करके ध्यान रखिए। फिर भी कोई सजेशन सुझाव हो आप मेरे लिए बहुत महत्व रखते हैं, बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बता देना। मिलेंगे नए दिन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।